स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel civil on spot में। तो आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो हम लोगों ने कंसिस्टेंसी ऑफ सॉइल का टॉपिक स्टार्ट करा हुआ है, तो उसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज consisitency index के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ हम लोग उसके न्यूमेरिकल्स के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे और liquidity index को डिस्कस करेंगे और इसके न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके, इसके कुछ टेबल्स हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट्स हैं, तो उन टेबल्स को हम लोग डिस्कस करेंगे आपके साथ। इन टेबल्स के थ्रू आपको बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अगर आप पीवाईक्यू लगाते हैं तो आपको पता होगा ये कंसिस्टेंसी ऑफ सॉइल का टॉपिक है, तो इसमें से बहुत सारे एमसीक्यूज आपको पीवाईक्यू क्वेश्चंस में देखने को मिलेंगे जो ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके रिलेटेड काफ़ी एमसीक्यूज आपको पूछे जा सकते हैं। तो करते हैं वन बाय वन इन सभी टॉपिक्स को स्टार्ट। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं consisitency index के बारे में। तो हेडिंग डाल लेंगे यहाँ पे consisitency index, consisitency index. अब consisitency index की अगर सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसको हम लोग क्या करते हैं, जो consisitency index है हमारा, इसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो जो consisitency index है हम लोग इसको किससे डिनोट करते हैं, इसको हम लोग डिनोट करते हैं आईसी से, आईसी से। जैसे अभी हम लोगों ने जैसे पढ़ा था plasticity index को पढ़ा था, उसको हम लोग आईपी से करते थे, ऐसे ही consisitency index को आईसी से करते हैं। इसका एक और नाम है जो आपको एग्जाम में पूछा जाता है, तो क्या नाम है वो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आपके लिए, ऑल्सो नोन एज, इसको और किस नाम से जाना जाता है, रिलेटिव कंसिस्टेंसी से। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, रिलेटिव कंसिस्टेंसी। ये अपने आप में एक एमसीक्यू है, ठीक है, पूछा जाता है कि अदर नेम क्या है इसका, रिलेटिव कंसिस्टेंसी। अब यहाँ पे आपके माइंड में ये क्वेश्चन आएगा कि जैसे कि हम लोगों ने plasticity index पढ़ा था, वो हमें ये बताता था कि हमारा मटेरियल कितना प्लास्टिक है, ठीक है। तो जो हमारा यहाँ पे consisitency index है ये हमें क्या बताएगा, यहाँ पे consisitency index से बेसिकली हमें क्या जानकारी प्राप्त होगी, तो लिखिए यहाँ पे, ये हमें क्या बताता है, consisitency index से हमें, हमें, हमें क्या पता चलता है, बिहेवियर पता चलता है किसका, जो हमारी फाइन ग्रेन सैचुरेटेड सॉइल होती है उसका क्या पता चलता है, बिहेवियर पता चलता है। अब बिहेवियर की बात करें तो बिहेवियर का मीन्स क्या हो गया कि सॉइल हमारी को किस स्टेज में है, जैसे प्लास्टिक है, लिक्विड है, सेमी सॉलिड है, सॉलिड है, तो ये क्या होता है, बिहेवियर होता है सॉइल का। तो ये हमें क्या बताता है, consisitency index बताता है। तो लिखेंगे हम लोग यहाँ पे क्या बताता है ये, behaviour of.
बिहेवियर ऑफ, किसका बिहेवियर बताता है? Saturated, saturated fine grain soil. Fine grain soil का बताता है। आप सबको पता है कि हम लोग consisitency index जनरली किसके लिए पढ़ते हैं? फाइन ग्रेन soil के लिए पढ़ते हैं। Fine grain soil in C two. अब यहाँ पे सी टू का मतलब क्या होता है ये आप सबको पता होना चाहिए। यहाँ पे जिन बच्चों को नहीं पता तो वो लिख लीजिए, सी टू का मतलब होता है फील्ड में। ये कहाँ बता रहा है हमें? फील्ड में बता रहा है। क्या बता रहा है? बिहेवियर बता रहा है किसका? सैचुरेटेड फाइन ग्रेन soil का इन सी टू, किस पे? At its natural water content पे। ये इंपॉर्टेंट है, ये, ये लिख लीजिएगा, at its natural water content, जो उसका नेचुरल वाटर कंटेंट होगा soil का, natural water content, water content. अब बिहेवियर मैंने आपको क्या बताया था, बिहेवियर के वर्ड को भी यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ, आप भूल जाओगे। यहाँ पे बिहेवियर का मतलब हो गया soil हमारी कैसी है, soil कैसी है। अगर हिंदी में कोई मिस्टेक होगी तो वो सुधार लीजिएगा खुद से। एग्जाम्पल प्लास्टिक, प्लास्टिक है हमारी soil. और क्या बोल सकते हैं हम लोग यहाँ पे, soil कैसी होती है? प्लास्टिक हो सकती है, सॉलिड हो सकती है, सेमी सॉलिड हो सकती है, सेमी सॉलिड हो सकती है, लिक्विड में हो सकती है। तो ये सब कौन बताता है हमें? consisitency index बताता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। consisitency index जो होता है बेसिकली हमारा, ये हमें बताता है कि फील्ड पे हमारी जो सैचुरेटेड फाइन ग्रेन soil होती हैं उसका हमें क्या बताता है? बिहेवियर बताता है। और किस वाटर कंटेंट पे बताता है? जो soil का नेचुरल वाटर कंटेंट होगा। नेचुरल वाटर कंटेंट मतलब जब हम soil के साथ कोई भी छेड़खानी नहीं करते हैं, soil जो आपकी फील्ड में है अगर आप उसको जाके देखेंगे, उसको स्टडी करेंगे तो उसका जो बिहेवियर बताएगा वो कौन बताएगा? consisitency index बताएगा। अब हम इसका बिहेवियर क्यों देख रहे हैं soil का? एक कंडीशन आपका ये आएगा कि वाई, यहाँ पे लिख लीजिए वाई बी सी बिहेवियर। हम बिहेवियर क्यों देख रहे हैं? क्योंकि हमें क्या करनी है, अगर हम soil का बिहेवियर देखेंगे कि soil कैसी है यहाँ पे, तभी तो उसके ऊपर हम क्या कर पाएंगे, कंस्ट्रक्शन वर्क कर पाएंगे। तो हमें अगर कोई भी उस soil के ऊपर कोई काम वगैरह करना है तो इसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए, soil का बिहेवियर पता होना चाहिए। To do, to do any construction work.
कंस्ट्रक्शन वर्क हमें अगर कोई कंस्ट्रक्शन वर्क करना है तो इसलिए हमें उसका क्या पता होना चाहिए, बिहेवियर पता होना चाहिए। तो ये तो होगी हमारी कंसिस्टेंसी इंडेक्स को लेके बातें। अब आते हैं हम लोग इसके फॉर्मूला के ऊपर। कंसिस्टेंसी इंडेक्स का फॉर्मूला जो हम लोगों को फाइंड करना है, तो आईसी से इसको डिनोट करते हैं। तो आईसी क्या होता है, तो ये क्या होता है हमारा यहाँ पे बेसिकली वाटर कंटेंट, ये हमारा कौन से वाला liquid limit पे minus natural water content divided by IP. IP क्या है, plasticity index है। अब यहाँ पे जो वर्ड है ये यहाँ पे ये आपके लिए नया है। डब्ल्यू एन क्या है यहाँ पे हमारे पास, ये हमारा natural water content, natural water content, water content. W L आपको पता है ये क्या हमारी liquid limit है। आईपी क्या होता है, plasticity index होता है, plastic index है, plastic index. अब इसी फॉर्मूला को अगर हम आगे फर्दर ड्राइव करें तो हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि आईसी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारी जो वाटर कंटेंट है liquid limit पे नेचुरल वाटर कंटेंट, आईपी किसके बराबर होता है हमारा, ये कल ही हम लोगों ने पढ़ा था, ये क्या होता है liquid limit minus plastic limit. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फॉर्मूला भी इसका हम लोग यहाँ पे बना सकते हैं अगर इसको ड्राइव करते हैं आगे तो। दोनों फॉर्मूले यहाँ पे इसी के हैं। अगर आपको डायरेक्टली क्वेश्चन में क्या दे रखा है, plasticity index दे रखा है तो ये यूज़ करेंगे, अगर नहीं दे रखा है लिमिट्स में दे रखा है तो ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। दोनों में से कोई भी फॉर्मूला हम लोग यूज़ कर सकते हैं, इसलिए बीच में आर लिख रहा हूँ। तो सिचुएशन के हिसाब से हम लोग ये फॉर्मूलेज यूज़ करेंगे। अब हम नेक्स्ट क्या देखेंगे, अभी तो हम लोगों ने देख लिया यहाँ पे कि हमारे पास जो आईसी का फॉर्मूला है वो क्या निकल के आता है। अब हम सॉइल का बिहेवियर देखेंगे। जो भी मैंने आपको बताया कि सॉइल लिक्विड स्टेट में है, सॉलिड स्टेट में है, तो पता कैसे चलेगा कि ये कौन सी स्टेट में है, तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो पैरामीटर होंगे ना उसको डिसाइड करने के लिए। तो कौन से पैरामीटर हैं डिसाइड करने के लिए, उनके ऊपर अब डिस्कशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग डालेंगे सॉइल का behaviour, soil behaviour, soil behaviour, और दूसरी तरफ क्या डालेंगे यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे सॉइल अगर हमारी किस स्टेज में है, लिक्विड में है, लिक्विड स्टेज।
स्टेज बोलिए, यहाँ पे स्टेट बोलिए, लिक्विड स्टेट बोल लेते हैं। अगर हमारी सॉइल क्या है लिक्विड स्टेट में है तो इसके रिलेटेड क्या होगा, ये हमारा आईसी होगा, कंसिस्टेंसी इंडेक्स होगा। आईसी क्या होता है, लेस देन होगा जीरो से। और अगर हमारी सॉइल, यहाँ पे मैं आपके लिए क्वेश्चन पुट करना चाहता हूँ, जब मैंने आपको plasticity index पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था वहाँ पे क्या plasticity index जो है जीरो से कम हो सकता है, तो आपको येस और नो में आंसर देना है। तो आप ये बताइए कि जो plasticity index है वो क्या जीरो से कम हो सकता है या नहीं हो सकता है। अगर हो सकता है तो कितना हो सकता है, अगर नहीं हो सकता तो फिर हम लोग क्या रिपोर्ट करते हैं, तो ये आपको मुझे बताना है। ये आपके लिए क्या है, क्वेश्चन है। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा था ये आईसी क्या होगा, लेस देन जीरो होगा, और इस केस में क्या होगा, हमारा जो वाटर कंटेंट नेचुरल है वो ग्रेटर देन होता है किससे, लिक्विड से। जो नेचुरल वाटर कंटेंट है वो हमारा liquid limit से ज़्यादा होता है, ठीक है। तब क्या होगा, हमारी आईसी की वैल्यू क्या होगी, लेस देन होगी जीरो। अब नेक्स्ट देखते हैं, ये हो गया लिक्विड स्टेज के लिए। नेक्स्ट आ जाता है हमारा यहाँ पे सॉलिड और सेमी सॉलिड स्टेट के लिए देख लेते हैं। सॉलिड और semi solid, semi solid state. Solid और सेमी सॉलिड स्टेट के लिए क्या रहता है हमारा, आईसी की वैल्यू क्या होती है, ग्रेटर देन होती है वन से। और इस केस में क्या होगा, इस केस में हमारा क्या रहता है, जो नेचुरल वाटर कंटेंट है वो लेस देन रहेगा किससे, liquid limit से, नहीं सॉरी प्लास्टिक से। नेक्स्ट क्या आ जाता है हमारे पास, plastic stage आ जाएगी। plastic stage में क्या होगा, प्लास्टिक स्टेट, जो plastic स्टेट होती है, plastic स्टेट में क्या रहता है हमारा, यहाँ पे अगर हम बात करें तो आईसी की वैल्यू क्या होगी, आईसी अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ग्रेटर देन होगा या इक्वल टू होगा जीरो के, और लेस देन होगा या इक्वल टू होगा वन के। देख लो यहाँ पे हो गई ना पूरी range complete, less than zero greater than one, और जीरो से एक के बीच में जीरो और वन इंक्लूडेड है, तो ये किसका plastic stage में होगा। तो इसमें अगर हम बात करें यहाँ पे तो जो हमारा नेचुरल वाटर कंटेंट है ये क्या होगा हमारा, ग्रेटर देन होगा या इक्वल टू होगा किसके, प्लास्टिक के, और लेस देन होगा या इक्वल टू होगा किसके, liquid limit के। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ पे आपको इसको एक्सप्लेन करूँ तो देखिएगा, ये हम लोग यहाँ पे एक टेबल बना लेते हैं।
ये आ गया मेरा श्रिंकेज, प्लास्टिक और लिक्विड। स्टार्टिंग में बोला जो नेचुरल वाटर कंटेंट है वो liquid limit से भी ज़्यादा है, इसका मतलब ये हमारी liquid limit है, इससे भी ज़्यादा वाटर कंटेंट है, तो मतलब इस साइड कहीं होगा। तो उस केस में क्या होगा, यहाँ पे तो ऑलरेडी हमारी कौन सी स्टेज है, ये देखो ये लिक्विड स्टेज है, तो इसके आगे अगर वाटर कंटेंट होगा तो स्टेज कौन सी हो जाएगी, लिक्विड स्टेज हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद बोल रहा है नेचुरल वाटर कंटेंट जो है plastic limit से कम है, ये रही plastic limit, इससे जो नेचुरल वाटर कंटेंट है कम है, तो मतलब इस इस रेंज में कहीं भी हो सकता है। तो स्टेज कौन कौन सी है, ये सॉलिड है, ये कौन सी है, सेमी सॉलिड, एस एस लिख रहा हूँ, ये सेमी सॉलिड है, तो इसलिए यहाँ पे लिख रखा है सॉलिड और सेमी सॉलिड स्टेट। उसके बाद में क्या बोल रहा है, जो नेचुरल वाटर कंटेंट है वो plastic limit से ज़्यादा है, ठीक है, या इसके बराबर भी हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है या इससे ज़्यादा हो सकता है, पर liquid limit से कम है, तो इसके बीच में होगा कहीं ना कहीं। इसके बीच में ये कौन सी स्टेज है, plastic stage है, तो देखो plastic stage. तो ये चीज़ यहाँ पे मैंने आपको समझा दी, ये ये चीज़ लिखी हुई है। अब इसको देखते हैं, आईसी का फॉर्मूला क्या होता है, देखो यहाँ पे अभी मैंने आपको आईसी का फॉर्मूला बताया था, क्या होता था, हमारी liquid limit minus natural water content divided by, अब ये चीज़ कैसे आई ये चीज़ बताने वाला हूँ आपको। डिवाइड क्या होता था हमारा यहाँ पे, अगर हम बात करें तो आईपी होता था ना, liquid limit minus plastic limit, IP यहाँ पे plastic limit, तो W L minus W P आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, आईसी क्या होगा, लेस देन जीरो होगा, मतलब आईसी की वैल्यू क्या होगी, जीरो। अगर हम लोग लेस देन जीरो होगी तो जीरो से कम होगी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वाला इससे मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो ये क्या हो जाएगा, liquid limit, आईसी की वैल्यू क्या होगी, लेस देन जीरो होगी, ठीक है। तो ये क्या है, लेस देन जीरो, यहाँ पे लेस देन का निशान आएगा, यहाँ पे डाल लो ना लेस देन जीरो, तो ये मल्टीप्लाई होगा, क्या आएगा, W L minus W N, zero के साथ कोई भी चीज़ मल्टीप्लाई होती है तो जीरो हो जाती है, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, नेक्स्ट स्टेप देखें तो W L less than W N, तो यही तो लिखा हुआ है डब्ल्यू एन ग्रेटर देन, इसको ऐसे लिख लो, यहाँ पे ग्रेटर देन का निशान इस तरफ है तो इस इस तरफ ही है ना, W N greater than W L. तो इस तरीके से आपको क्या कर सकते हैं हम लोग, ये भी फाइंड कर सकते हैं। हमें सिंपली क्या करना है, ये वाला जो फॉर्मूला है इस साइन में ये वैल्यू डाल देनी है, तो आपको ये वाली कंडीशन वहाँ पे बन बन जाएंगी आपकी जो कंडीशंस हैं। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये वाला टेबल, इसको मैं टेबल में डाल देता हूँ।
आपको ये जो यहाँ पे पॉइंट्स हैं ये पता होने चाहिए। एग्ज़ाम में काफ़ी बार ये पूछे गए हैं और आगे भी ये पूछे जाएंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए इसको मैं टेबल में डाल रहा हूँ। हमें ये टेबल याद होना चाहिए। यहाँ पे ये जो पॉइंट्स हैं ये याद होने चाहिए कि प्लास्टिक स्टेट पे क्या होता है हमारा, सॉलिड और सेमी सॉलिड स्टेट पे क्या रहती है कंडीशन, और लिक्विड स्टेट में कंडीशन क्या रहती है। तो ये सारी कंडीशन हमें पता होनी चाहिए। अब हम नेक्स्ट चलते हैं और एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या है हमारे सामने है, a soil, a soil sample have plastic index लिखा हुआ है, तो सीधा आईपी से लिख दूं, plastic index is equal to 35%। आपको आईपी नहीं लिखा रहेगा, plastic index लिखा रहेगा। यहाँ पे मैं क्वेश्चन को स्टार्ट करने के लिए लिख रहा हूँ, and the liquid limit, liquid limit ऐसे लिख लेते हैं, liquid limit of, liquid limit कितनी दे रखी है यहाँ पे, हम लोग liquid limit ले लेते हैं 45%, liquid limit of 45% and if, if natural water content, natural water content, natural water content of soil is, अगर हमारा natural water content of soil कितना है, soil is, natural water content of soil is, यहाँ पे हम लिख लेते हैं 30%, 30%, what will be the, what will be the consistency of, what will be the consistency index, consistency index। तो क्या पूछा जा रहा है यहाँ पे हमें, consisitency index हमें फाइंड करना है। यहाँ पे कैसे फाइंड करेंगे consisitency index यहाँ पे हम लोग, आप सभी लोग इसको ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद कमेंट में आंसर करिएगा और उसके बाद में अपने आंसर को देख लीजिएगा सही आ रहा है कि नहीं। तो consisitency index को आईसी से डिनोट किया जाता है और ये क्या होता है हमारा यहाँ पे liquid limit minus natural water content divided by IP.
तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो हमारा liquid limit कितनी है हमारी यहाँ पे 45% है, नेचुरल वाटर कंटेंट कितना है 30% है, और आईपी कितना दे रखा है 35% दे रखा है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, अगर हम लोग 45 में से कितना माइनस करते हैं, 30 को माइनस करते हैं तो हमारे पास 15 आ जाएगा, और 15 को अगर हम लोग 35 से डिवाइड करते हैं तो कितनी वैल्यू आ जाती है हमारे पास 0.428, इसके आसपास कुछ वैल्यू आती है हमारे पास। तो ये हमारे पास यहाँ पे आईसी निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने देखा कि आईसी को कैसे निकालना है, liquid limit minus natural water content divided by IP. तो liquid limit आप देख सकते हो यहाँ पे 45% है, नेचुरल वाटर कंटेंट 30% था, 15 आ गया, 15 डिवाइडेड बाई 35 करेंगे तो 0.428 आएगा। अभी अगर आपको पूछा जाए बिहेवियर कौन सा है, बिहेवियर ऑफ soil, तो बिहेवियर ऑफ soil यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा, तो टेबल में देखिए यहाँ पे आईसी की वैल्यू किसके बीच में आ रही है 0.42, तो इसके बीच में आ रही है, तो soil कैसी है हमारी, प्लास्टिक है। कौन सी soil है, soil कैसी है हमारी, प्लास्टिक soil है। तो इस तरीके से हम लोग इसको फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हम लोग क्या डिस्कस करेंगे अब। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है liquidity index. Liquidity index, अब liquidity index को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, इसको भी हम लोग डिनोट करते हैं आई एल से। और इसका अदर नेम क्या है, अदर नेम के लिए हम लोग ए के एस भी लिखते हैं, आल्सो नोन एज, इसका मतलब होता है, ध्यान रखिएगा। इसका अदर नेम क्या है, वाटर प्लास्टिसिटी रेशियो। काफ़ी इंपॉर्टेंट नेम है ये, आपको ध्यान में रखने हैं। जो नेम अदर नेम होते हैं ना, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत बार आपको पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो वाटर प्लास्टिसिटी रेशियो, अब ये क्या बताता है हमें, ये भी हमें क्या बताता है, सेम चीज़ बताता है, ये भी हमें बिहेवियर बताता है। किसका बिहेवियर बताता है, ये भी हमें फाइन ग्रेन सैचुरेटेड soil का बिहेवियर बताता है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सेम, मतलब सिग्निफिकेंस क्या है इसका, यहाँ पे पीछे लिख देता हूँ significance, significance same as I C, और लिख देता हूँ जिन बच्चों को डाउट है थोड़ा सा लिख देते हैं यहाँ पे भी। ये भी क्या बताता है, बिहेवियर बताता है। किसका बिहेवियर बताता है ये भी हमें, behaviour, behaviour of saturated Saturated fine grain soil, fine grain soil in C two. और ये भी किस पे बताता है हमें, नेचुरल वाटर कंटेंट पे बताता है, at natural water content, natural water content same चीज़ है। ये भी हमें यही बताएगा कि सॉइल हमारी किस स्टेज में है, प्लास्टिक है, लिक्विड है, वो सॉलिड है, सेमी सॉलिड है, ठीक है। तो ये चीज़ आ गई। अब इसका हम लोग देखेंगे डिफरेंट क्या है इसका फॉर्मूला यहाँ पे, ये आपको पता होना चाहिए। तो इन दोनों फॉर्मूले में आपने कंफ्यूज नहीं करना है। इसका क्या होता है हमारे पास यहाँ पे, जो natural water content minus W P divided by, divided by क्या रहेगा यहाँ पे भी plasticity index ही रहेगा, I P रहता है। और इसको अगर हम लोग अलग लिखें तो क्या लिख सकते हैं, W N minus W P divided by W L minus W P, ये इसका फॉर्मूला रहता है। तो ये आपको इसके जो फॉर्मूले हैं ये आपको लर्न रखने हैं। दोनों फॉर्मूले मैंने बता दिए आपको, प्लास्टिसिटी के टर्म में भी बता दिए यहाँ पे मैंने आपको, और यहाँ पे हम लोगों ने इसी फॉर्मूले को किसके टर्म में भी देख लिया, आईपी मतलब plasticity index के टर्म में भी देख लिया, और यहाँ पे हम लोगों ने वाटर लिमिट के जो हमारी liquid limit और plastic limit होती है उसके टर्म में भी हम लोगों ने ये फॉर्मूला देख लिया है। तो यहाँ पे पहले वाले फॉर्मूले के साथ बिल्कुल कंफ्यूज नहीं करना है। पहले वाले फॉर्मूले में क्या है, नीचे तो सेम है लेकिन उसके ऊपर की जो वैल्यू रहती है वो क्या रहती है, liquid limit minus natural water content रहता है। यहाँ पे क्या रहता है, natural water content minus plastic limit रहता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं इसका आगे का, इसका भी हम लोग टेबल देखेंगे क्योंकि ये भी बिहेवियर बता रहा है, तो टेबल इसका भी देखना पड़ेगा। तो क्या रहेगा यहाँ पे देखिएगा, लिक्विड स्टेट, लिक्विड स्टेट, उसके बाद में अगर मैं यहाँ पे बात करूँ लिक्विड स्टेट में क्या रहेगा हमारा, अगर हमारी लिक्विड स्टेट है तो I L की वैल्यू क्या रहती है इसमें, ग्रेटर देन रहेगी वन, और यहाँ पे जो आएगा नेचुरल वाटर कंटेंट जो है वो ग्रेटर देन रहेगा liquid limit से। उसके बाद में अगर हम यहाँ पे देखते हैं, तो अगर हमारा क्या है liquid limit के बाद में अगर देखते हैं सॉलिड और सेमी सॉलिड के लिए देखते हैं, सॉलिड और सेमी सॉलिड, सेमी सॉलिड इसके लिए क्या रहेगा, इसके लिए हमारी I L की वैल्यू लेस देन जीरो रहेगी, और क्या आएगा यहाँ पे, जो नेचुरल वाटर कंटेंट है वो लेस देन रहेगा किससे, हमारी plastic limit से। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। इसके बाद में क्या आ जाएगा हमारा, प्लास्टिक स्टेट, स्टेज आ जाएगी हमारी। सॉइल क्या होगी जब हमारी plastic stage में होगी। स्टेट लिख लो यहाँ पे, ये फर्स्ट के लिए था, ये सेकंड के लिए था, यहाँ पे डॉटेड कर देता हूँ। ये क्या है, plastic state. Plastic state में क्या होगा, तो plastic state में हम लोग क्या करेंगे, इसको कंक्लूड करेंगे। I L क्या होगा, ग्रेटर देन होगा या इक्वल टू होगा जीरो के, और लेस देन होगा या इक्वल टू होगा वन के। तो सेम जैसे हम लोगों ने पहले देखा था, हमारा जो नेचुरल वाटर कंटेंट है वो क्या होगा, ग्रेटर देन होगा या इक्वल टू होगा किसके, plastic limit के, और लेस देन होगा या इक्वल टू होगा किसके, liquid limit के। तो ये यहाँ पे जो हमारी रेंजेस हैं, ये वाला टेबल भी आपको ध्यान में रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। अभी तो हमें लग रहा है कि ये आसान चीज़ें हैं, बाद में ये भूल जाती हैं, तो इसको दो तीन बार लिखिएगा बढ़िया से अपनी कॉपी पे, उसके बाद में ये चीज़ें आपको लर्न हो जाएंगी। तो ये टेबल कैसे आया, सेम उसी तरीके से आया हुआ है। किसी को डाउट है तो मैं नेक्स्ट लेक्चर में बता दूंगा आपको, आप मुझे कमेंट्स करिएगा, नहीं तो सेम वही चीज़ है, बार बार लिखने से कोई यहाँ पे हमें ज़्यादा प्रॉफिट मिलने नहीं वाला है। तो सेम चीज़ है वहाँ पे जैसे हम लोगों ने उसको देखा था। आप कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं यहाँ पे लिखवा देता हूँ आपको, देखिएगा यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे क्या करूँ, हमारा यहाँ पे आईसी प्लस आईएल, तो यहाँ पे हमें देखना है कि आईसी प्लस आईएल किसके बराबर आता है। तो देख लेते हैं यहाँ पे जो हमारा आईसी है सबसे पहले, तो इसका फॉर्मूला क्या रहता था हमारा, W L liquid limit minus natural water content divided by divided by I P plus, plus क्या हो रहा है यहाँ पे, natural water content minus plastic limit divided by I P. Base same है तो ऊपर का क्या हो जाएगा हमारा, ऐड हो जाएगा। तो ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, liquid limit minus natural water content plus natural water content minus plastic limit divided by IP. तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, natural water content, natural water content एक पॉजिटिव है नेगेटिव है cancel, liquid limit minus plastic limit. तो बताइए आप सब लोग मुझे, liquid limit minus plastic limit क्या होता है।
divided by I P. तो आप सबको पता है liquid limit minus plastic limit हमारा क्या आ जाता है, आई पी आ जाता है। ये plasticity index ही तो होता है। तो I P divided by I P आ गया, तो I P divided by I P करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी वन। तो यहाँ से हमारे पास जो इम्पोर्टेंट रिलेशन निकल के आता है और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आईसी प्लस आईएल, अगर इन दोनों को ऐड करते हैं तो वैल्यू क्या निकल के आती है, वन निकल के आती है। इसको आपको अपने माइंड में बिल्कुल ऐसे सेट कर लेना है कि कभी निकले ही ना। आईसी प्लस आईएल क्या होता है हमारा, वन होता है। अब इसको यहाँ पे इस तरीके से हम लोग यूज़ करेंगे, IC is equal to one minus I L. कभी अगर आपको मान लीजिए आईसी आपने फाइंड कर लिया, आईसी की वैल्यू मान लीजिए आपने फाइंड कर ली कितनी, यहाँ पे ऐसे मान लेते हैं जीरो पॉइंट टू फाइंड कर ली। आपको पूछा जाता है आईएल, डाटा आपको सिर्फ आईसी का दे रखा है, ठीक है, तो आपने उससे आईसी फाइंड कर लिया, तो लेकिन क्वेश्चन में आईएल पूछ रखा है तो सिंपली यहाँ पे वन माइनस जीरो पॉइंट टू, तो आईएल क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट एट आ जाएगा। इस तरीके से ये चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है कैसे हम लोग फाइंड करेंगे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक और क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो ये क्वेश्चन जो हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे ये हमारे जो है आया हुआ क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है, a, a sample of clay soil, clay silt कर लेते हैं, clay silt contains seventy percent silt size, silt size particles. उसके साथ में क्या है, it's liquid limit, liquid limit सीधा लिख देता हूँ यहाँ पे W L is equal to forty percent and its plastic limit, plastic limit किससे करते हैं, डब्ल्यू पी से करते हैं ना, इज इक्वल टू ट्वेंटी परसेंट। उसके बाद में in the liquid limit test, in the liquid limit के मैंने सारे टेस्ट भी आपको बताए हुए हैं। कोई बच्चा मुझे कमेंट्स में बताइए कि जो liquid limit के टेस्ट थे उनके नाम क्या थे। In the liquid limit test, जो रेगुलर बच्चे होंगे जो मेरे लेक्चर देखते हैं उन सबको पता होगा कि कौन कौन से टेस्ट हैं। In the liquid, liquid limit test at a moisture content of thirty percent, thirty percent पे क्या है, the required number of blows, the required number of blows कितने हैं हमारे पास, जो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ ब्लोज वो कितने हैं, फिफ्टी, ठीक है, फिफ्टी। हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना है, यहाँ पे find its, find its plasticity index. Question को थोड़ा सा मैंने शॉर्ट करा हुआ है, ठीक है, plasticity index, क्योंकि यहाँ पे इतना लंबा क्वेश्चन लिख रहे हैं हम लोग, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट डाटा है वही लिख रहा हूँ मैं। प्लास्टिक, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें पूछी थी, लेकिन मैं वही चीज़ें लिख रहा हूँ जो हमें यहाँ पे फाइंड करनी है। plasticity index फाइंड करेंगे and consistency index, plasticity index, consistency index, consistency index and उसके साथ क्या फाइंड करेंगे हम लोग, consisitency index के साथ में हमारा liquidity index, liquidity index. तो तीन चीज़ें हमें फाइंड करनी है यहाँ पे। तो कैसे फाइंड करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले आपको क्वेश्चन में जो डाटा है वो लिखना है। यहाँ पे हमारे पास क्या-क्या डाटा हमें गिवन है, तो उसी के थ्रू हम लोग यहाँ पे फाइंड कर पाएंगे। तो हमें डाटा क्या-क्या गिवन है यहाँ पे, सबसे पहले हमें liquid limit दे रखा है, कितना दे रखा है, फोर्टी परसेंट दे रखा है। उसके बाद में हमें plastic limit भी दे रखा है, वो कितना है हमारे पास, ट्वेंटी परसेंट है। हमारे पास नेचुरल वाटर कंटेंट है, वो कितना है हमारे पास, नेचुरल वाटर कंटेंट कितना है हमारे पास, थर्टी परसेंट है, देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे जो हमारे पास ये डाटा आ गया जो हमें चाहिए यहाँ पे। अब यहाँ से हम लोग सबसे पहले फाइंड करेंगे आईपी। आईपी क्या होता है हमारा, plasticity index होता है। ये क्या होता है, liquid limit minus plastic limit. तो फोर्टी माइनस ट्वेंटी, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा। नेक्स्ट क्या फाइंड करेंगे यहाँ से हम लोग, आईसी को फाइंड करेंगे।
किसको फाइंड करेंगे? आईसी को फाइंड करेंगे। ये क्या होता है हमारा? liquid limit माइनस क्या था? Natural water content divided by IP. तो कर लो यहाँ पे क्या आता है, liquid limit क्या है हमारे पास यहाँ पे 40 है, माइनस नेचुरल वाटर कंटेंट कितना है? 30 है, डिवाइडेड बाई 20। क्या आ जाएगा यहाँ से? टेन बाई ट्वेंटी, तो one by two, one by two को करेंगे तो क्या आ जाएगा? जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा यहाँ से आंसर इसका। तो यहाँ से आपने देख लिया कि आंसर क्या आ गया इसका, जीरो पॉइंट फाइव यहाँ से निकल के आ गया। अब यहाँ पे अगर मैं बोलूँ यहाँ पे आईएल को फाइंड करने के लिए तो क्या होगा? Natural water content minus W P divided by क्या होगा? आईपी होगा। नेचुरल वाटर कंटेंट कितना है हमारा? थर्टी परसेंट है। plastic limit कितनी है? ट्वेंटी परसेंट है। और आईपी कितना निकल के आया? ट्वेंटी निकल के आया है। थर्टी माइनस ट्वेंटी करेंगे तो ten, ten by twenty is equal to zero point five J भी आएगा। अब कोई बच्चा मुझे बता सकता है यो जहाँ पे मैंने इतना बड़ा क्वेश्चन सॉल्व करा, डायरेक्ट क्या मैं आईएल नहीं निकाल सकता था? तो डायरेक्ट आईएल निकालने का फॉर्मूला क्या है, देखो यहाँ पे अभी तो हम लोगों ने पढ़ा IC plus IL is equal to one. इसका मतलब अगर आईसी की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव है तो इसको वन बनने के लिए इसको भी जीरो पॉइंट फाइव होना पड़ेगा। सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है। जो, जो ऐसे रिलेशन अगर आपको पता है तो आपको दूसरे वाला रिलेशन यहाँ पे फाइंड करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे हम लोगों ने आईपी भी फाइंड कर लिया, आईसी फाइंड कर लिया, आईएल फाइंड कर लिया। तो यहाँ पे हमारा जो है यहाँ का आज का लेक्चर यहाँ पे हमारा कंप्लीट होता है। तो आज हम लोगों ने जो हमारे यहाँ पे इंडेक्स थे, consisitency index और हमारे पास जो दूसरा था liquidity index, उनके बारे में हम लोगों ने डिस्कस करा और उसके कुछ न्यूमेरिकल्स भी यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व करे। तो अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा तो लेक्चर को लाइक करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ भी शेयर करिएगा। Thank you guys.